पवनी शहर में जनवरी से लेकर आज तक 85% लसीकरण सफल हो गया है।
यह लसीकरण सफल करने में तालुका दंडाधिकारी और तहसीलदार नोडल अधिकारी नीलिमा रंगारी और आरोग्य अधिकारी डॉक्टर नंदा गवली और तहसीलदार मैटबने नियुक्त किए। लसीकरण समन्वयक अधिकारी शाहिद अली, जगदीश देशमुख, राजेश येलसेट्टीवार, प्रदीप घाटगे और नगर पालिका प्रशासन की तरफ से नाना तुलस्कर मंडपे और पवनी शहर के अध्यापक अध्यापिका इनके सहयोग से आज 85% टीकाकरण का काम सफल हो रहा है। इस टीकाकरण की जिम्मेदारी कोविड योद्धा शाहिद अली इन्होंने अपने ऊपर लेकर समाज के प्रति अपना उत्तरदायित्व निभाने के लिए अपने साथ देशमुख, येलसेट्टीवार, घाटगे और आरोग्य केंद्र पवनी के सिस्टर डाकाबाई रामटेके, अंजीरा मोटघरे, पवास सिस्टर दीपाली पारधी ठाकरे और इनके साथ पवन राजा नर्सिंग स्कूल के स्टूडेंट्स जुड़े थे। शुरुआत में आरोग्य केंद्र और आंगनवाड़ी केंद्र में टीकाकरण केंद्र लगाकर किया जाता था, लेकिन जो लोग आरोग्य केंद्र में नहीं आ सकते, जिनने पहला डोज नहीं लिया, उनके घर में जाकर टीकाकरण का कार्य चालू है। इस टीकाकरण में अध्यापक, अध्यापिका, आंगनवाड़ी सेविका, मददनीस आरोग्य विभाग की नर्स, नगर परिषद के कर्मचारी, मैजिक बस के सदस्य, इन सब की सहायता लेकर टीकाकरण 100% पूरा करने का प्रयास चालू है। जो लोग समाज के लिए कोविड-19 में अपना परिवार, अपने बाल बच्चे सब कुछ छोड़ के आरोग्य विभाग में काम करने के लिए डेली वेजेस पर आए, उनके लिए शासन स्तर पर मानधन पर नियुक्त हो गए, उनको अभी तक कोई भी मानधन नहीं मिला है। इसमें नर्स और ब्रदर, कोविड योद्धा, सफाई कामगार, कक्ष सेवक, चौकीदार, इनको अभी तक कोई भी मानधन नहीं मिला है। इसलिए सब लोगों को अभी तक कुछ नहीं मिला। शासन स्तर पर विचार विनिमय करके दिवाली के पहले मानधन मिलना चाहिए, नहीं तो सेवा भाव करने वाले की दिवाली अंधेरे में जाएगी। INBCN news से राजेश येलसेट्टीवार की रिपोर्ट।